आइडिया वीडियो कक्षा एक और दो के बच्चों की माताओं के लिए। नमस्ते, आज की मीटिंग में आप सभी का स्वागत है। आशा है आपको पिछले हफ़्ते का आइडिया वीडियो पसंद आया होगा। चलिए आज के काम की शुरुआत करते हैं। पिछले हफ़्ते की अक्षर पहचान गतिविधि और कक्षा एक और कक्षा दो की वर्कशीट तथा पीने के पानी को साफ़ करने के अलग अलग और आसान तरीके के बारे में हमने बात की थी। आपने घर जाकर बच्चों के साथ खेल खेला होगा, आपके अनुभव ज़रूर साझा करें। तब तक के लिए वीडियो यहाँ पॉज करते हैं। चलिए अब आगे की गतिविधि करते हैं, जिसका नाम है करके देखते हैं। सभी माताएँ एक लाइन पर खड़ी रहें, प्रत्येक माता के सामने एक निश्चित दूरी पर बाल्टी रखें। सभी माताओं के आँखों पर पट्टी बांधें। अब हर माता के हाथ में एक लकड़ी दें। लीडर माता के एक, दो, तीन कहने पर सभी माताएँ उनके सामने रखी बाल्टी को ढूंढे और उस पर लकड़ी से मारे। जो माता सबसे पहले बाल्टी पर लकड़ी से मारेगी, वह विजेता होगी। यह खेल होने तक यह वीडियो यहाँ पॉज करते हैं। चलिए अब आगे की गतिविधि करते हैं, जिसका नाम है कुछ नया सीखते हैं। बच्चों में कीड़ों का संक्रमण काफ़ी आम है और आसानी से फैलता है। हालाँकि यह बता पाना मुश्किल है कि यह इन्फेक्शन कितना आम है, क्योंकि इनके अक्सर कोई लक्षण नहीं होते हैं। इस वीडियो से अधिक जानकारी लेते हैं।
बच्चों के पेट में कीड़े होना। बच्चों में कीड़ों का संक्रमण काफ़ी आम है और आसानी से फैलता है। हालाँकि यह बता पाना मुश्किल है कि ये इन्फेक्शन कितने आम हैं, क्योंकि इनके अक्सर कोई लक्षण नहीं होते और इनके बारे में सूचना भी नहीं मिल पाती है। हर पाँच में से एक व्यक्ति को कम से कम एक प्रकार का कीड़ों का संक्रमण अवश्य होता है। वहीं छोटे बच्चों में तो ये इससे भी अधिक आम माना जाता है। ज़्यादातर कीड़ों का इन्फेक्शन होने के कोई लक्षण दिखाई नहीं देते, या फिर ये लक्षण इतने हल्के होते हैं कि उन पर ध्यान ही नहीं जाता। शिशु को कीड़ों का कौन सा संक्रमण हुआ है और ये कितना गंभीर है, इसे देखते हुए बच्चे में कुछ आम संकेत या लक्षण हो सकते हैं, जैसे भूख ना लगना, जी मिचलाना, उल्टी आना और कमजोरी होने लगती है। जब कीड़ों के लार्वे फेफड़ों तक पहुँच जाते हैं तो दमा रोग भी हो सकता है। कीड़ों के लगभग सभी संक्रमणों का उपचार मुँह से लेने वाली ओरल दवाओं से किया जा सकता है। आपके बच्चे को किस तरह का संक्रमण है, उसके आधार पर डॉक्टर दवाएँ या कीड़ों को खत्म करने का उपचार डीवर्मिंग शुरू करते हैं।
हमेशा ध्यान रखें कि शिशु साफ और सूखी जगह पर ही खेले। अपने बच्चे को पानी की जगहों पर जैसे कि कीचड़, गड्ढों, झीलों या बांधों के आसपास ना खेलने दें। शौचालय का इस्तेमाल करने के बाद हाथों को अच्छी तरह धोएँ। यदि आपका शिशु बड़ा है तो आप उसे हर बार शौचालय के इस्तेमाल के बाद हाथ धोने के बारे में सिखाएँ। बच्चे के नाखून छोटे और साफ रखें। कीड़ों के अंडे लंबे नाखूनों में फंस सकते हैं और पूरे घर में फैल सकते हैं। फल और सब्जियों को साफ पानी में अच्छे से धोएँ। हरी पत्तेदार सब्जियों को धोते समय विशेष सावधानी बरतें, क्योंकि उनमें मिट्टी और धूल लगी रह सकती है। हमेशा साफ पानी पिएँ। आप पानी को उबाल सकते हैं या फिर फिल्टर कर सकती हैं।
इस जानकारी का फ़ायदा आपको कैसे हो सकता है? सभी माताएँ बारी बारी से समूह में बताएँ। चलिए अब आगे की गतिविधि करते हैं, जिसका नाम है घर जाकर बच्चों से करवाएँ। घर की कुछ वस्तुएँ लें और टोकरी में रखें, जैसे टमाटर, साबुन, रुई, मोबाइल आदि। बच्चों को प्रत्येक वस्तु की पहली आवाज़ कौन सी है पूछें, जैसे साबुन की पहली आवाज़ स। इसके साथ ही कक्षा एक की इंद्रधनुष में रंग भरने और कक्षा दो की अक्षर व चित्र की जोड़ियाँ बनाने की वर्कशीट घर में बच्चों के साथ पूरी करें। बच्चों को गतिविधि और वर्कशीट कैसी लगी? अगले सप्ताह आपके अनुभव हमारे साथ साझा करें। आज का मज़ेदार सवाल, सभी माताएँ आपस में बात करें और सवाल का जवाब ढूंढें। आज की गतिविधियाँ यहाँ पर समाप्त हो रही हैं। ऐसी ही नई जानकारी और गतिविधियों के साथ अगले सप्ताह फिर मिलते हैं। तब तक के लिए अपना व बच्चों का ख्याल रखें। धन्यवाद।